सभी भाइयों को जय हिंद। भाई पूरे भारत के लिए आर्मी की रिलेशन भर्ती और खुली भर्ती निकल गई है और इस खुली भर्ती की जो दौड़ है ना वो 11 दिसंबर को होने वाली है, जो अभी आप देख सकते हैं खुली भर्ती 2024। मैं ये वीडियो प्रूफ के साथ बना रहा हूँ और अभी ये रहा प्रूफ, ये नोटिफिकेशन है भर्ती का। और जो अभी आप देख सकते हैं यानी कि जो भर्ती है ना 9 दिसंबर से शुरू हो जाएगी। अब ये भर्ती कहाँ पर होने वाली है, कौन से सेंटर की भर्ती है और इस सेंटर की भर्ती के साथ कहाँ पर खुली भर्ती निकाली गई है, इस खुली भर्ती में आप भी हिस्सा ले सकते हैं। बस इस वीडियो को ध्यान से देख लेना, क्योंकि बहुत सारे बच्चे बेसब्री से इंतजार कर रहे थे कि भाई मेरे सेंटर की भर्ती कब आएगी, कब आएगी, कब आएगी। और मैंने आपसे बोला था कि भाई बस 2024 में आपको ये भर्ती देखने को मिल जाएगी, वीडियो कमिंग सून, या अभी आप वेट करो, जब भर्ती आ जाएगी मैं आपको वीडियो के माध्यम से बता दूंगा। अब इसमें कौन-कौन से पद रहने वाले हैं और इसकी क्या एज लिमिट रहने वाली है, लगभग वैकेंसी की बात करूं तो क्या कुछ रहेगा, इस वीडियो में बताऊंगा पूरी जानकारी। आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा जितने भी भाई नए जुड़े हैं तो इस वीडियो में लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। और ये नोटिफिकेशन आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगा, टेलीग्राम की लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दी है। पता नहीं बच्चे क्या करते हैं, बोलते हैं व्हाट्सएप पे कि भैया नोटिफिकेशन दे दो, और मैं आपको बता दूं नोटिफिकेशन मैं ऑलरेडी पहले ही टेलीग्राम पर अपलोड कर देता हूं, ठीक है। तो आप अभी टेलीग्राम के साथ जुड़ जाओ, वहां पर आपको ये नोटिफिकेशन मिल जाएगा, ठीक है। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में, या आप सर्च कर लेना UHQ relation army. अब मैं आपको बता दूं भाई ये कौन से सेंटर की भर्ती है, क्योंकि बहुत सारे बच्चे बेसब्री से इंतजार में बैठे हैं। तो भाई फाइनली Arty centre hyderabad की रिलेशन भर्ती आ गई है और ये रिलेशन भर्ती 9 दिसंबर से शुरू होगी और आपकी जो ये भर्ती है भाई बात करूं तो यहाँ पर 27 दिसंबर तक भर्ती चलेगी। ये गुड न्यूज मैं आपको बता रहा हूं, तो इस वीडियो में लाइक जरूर कर देना। अब इस भर्ती में ना ऑल इंडिया के सभी कैंडिडेट जा सकते हैं जिनके पास रिलेशन है, स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट है या म्यूजिशियन का सर्टिफिकेट है। मैंने आपसे बोला था ना कि भाई खुली भर्ती भी होने वाली है। इसमें देखो म्यूजिशियन के तहत भर्ती निकाली गई है। अब यहाँ पर 4 दिसंबर को आपको ना जो म्यूजिशियन हैं, जिन पे म्यूजिशियन की नॉलेज है, म्यूजिशियन बजाना आता है, म्यूजिशियन का सर्टिफिकेट है, तो भाई वो 4 दिसंबर को, ठीक है, Arty centre hyderabad में पहुंच जाना। आप नीचे देख सकते हैं एप्टीट्यूड टेस्ट फॉर म्यूजिशियन, ठीक है। और यहाँ पर 4 दिसंबर को आपको रिपोर्टिंग करनी है। वहाँ पर सबसे पहले आपका एप्टीट्यूड टेस्ट होगा, उसके बाद 11 दिसंबर को आपकी रनिंग होगी। किन बच्चों के साथ? ट्रेडमैन वाले बच्चों के साथ, ठीक है। ये तो थी खुली भर्ती, जिन बच्चों पर म्यूजिशियन सर्टिफिकेट है या म्यूजिशियन बजाना आता है, म्यूजिशियन की परफेक्ट नॉलेज है, वो बच्चों के लिए खुली भर्ती निकली है पूरे भारत से, ठीक है। अब यहाँ पर बात करूँ रिलेशन भर्ती की, तो भाई देखो 9 दिसंबर से रिलेशन की भर्ती शुरू हो जाएगी, ठीक है। यहाँ पर सबसे पहले किलर की भर्ती है ऑल स्टेट से, बट यहाँ पर लिखा हुआ है only for ward of Arty centre, AE centre and APS centre. ये तीन सेंटर ही किलर की भर्ती देख सकते हैं, जो भी आप यहाँ पर आपको दिख रहा होगा, ठीक है। उसके बाद 10 दिसंबर को रिजर्व डे रखा गया है और फिर यहाँ पर 11 दिसंबर को ना अग्निवीर ट्रेडमैन की 10वीं पास और 8वीं पास से भाई भर्ती होगी ऑल स्टेट से, यानी कि सभी राज्य के बच्चे जिनके पास रिलेशन है वो इस भर्ती में हिस्सा ले सकते हैं भाई पिताजी का, ठीक है। उनकी 11 दिसंबर को यहाँ पर दौड़ होगी और साथ में यहाँ पर ना म्यूजिशियन वालों की भी दौड़ 11 दिसंबर को वो करा लेंगे। जो बच्चा 4 दिसंबर को यहाँ पर एप्टीट्यूड टेस्ट में पास होके फिर उनका जो फिजिकल है 11 दिसंबर को होगा, ठीक है। फिर यहाँ पर 12 दिसंबर को आप देख सकते हैं रिजर्व डे रखा गया है, ठीक है। फिर यहाँ पर आपको बता दूं डे फाइव में जो 13 दिसंबर है उसमें दोस्तों यहाँ पर स्पोर्ट्समैन की भर्ती होगी ऑल स्टेट से, जिन बच्चों पर नेशनल और इंटरनेशनल, ठीक है, यानी कि नेशनल का और इंटरनेशनल लेवल का सर्टिफिकेट है किसी का भी, वो बच्चा इस भर्ती में हिस्सा ले सकता है Arty centre hyderabad में। ध्यान रखना ऑल स्टेट से जो भर्ती होने वाली, ठीक है। फिर यहाँ पर आपको बता दूं तो 14 और 15 दिसंबर को रिजर्व डे है, ठीक है, यानी कि सैटरडे संडे है, छुट्टी रहती है। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं 16 दिसंबर को भाई अग्निवीर जीडी और एसएच जीडी की भर्ती होगी। और यहाँ पर आपके ना स्टेट दिए हुए हैं, कौन कौन से स्टेट देख लेना आप, हरियाणा, फिर यहाँ पर पंजाब, हिमाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश और यहाँ पर आपको बता दूं कर्नाटका और तमिलनाडु। ये राज्य वाले बच्चे 16 दिसंबर को भर्ती के लिए आएंगे, वो आप देख लेना। अब ये मत कहना कि भैया मैं यूपी से हूँ, मैं कब जाऊंगा, तो यूपी का भी इधर मेंशन है कि भाई यूपी वाले बच्चों को इस डेट को आना, ठीक है। फिर 17 दिसंबर को बात करूं तो भाई रिजर्व डे है, छुट्टी है। फिर 18 दिसंबर को यहाँ पर अग्निवीर जीडी और एसएच जीडी की फिर से भर्ती होगी, जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर आपके राज्य दिए हुए हैं, ठीक है। मैं आपको बता दूं अंडमान निकोबार, ठीक है, और यहाँ पर लक्षद्वीप हो गया, अरुणाचल प्रदेश हो गया, ठीक है, और यहाँ पर आपका असम, त्रिपुरा, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड, सिक्किम और पंडिचेरी एंड दिल्ली वाले जितने भी युवा हैं, जितने भी भाई हैं जो इन राज्य से बिलोंग करते हैं, उनकी जो भर्ती है 18 दिसंबर को होगी। फिर यहाँ पर आप देख सकते हैं 19 दिसंबर को, ठीक है, फिर से वही जीडी वाली जो भर्ती का प्रोसेस चलेगा। इसमें जो आपके राज्य हैं राजस्थान, ठीक है, केरला, गोवा, गुजरात, वेस्ट बंगाल, चंडीगढ़ और यहाँ पर तेलंगाना स्टेट वाले बच्चों की जो भर्ती होगी, ठीक है। फिर यहाँ पर 20 दिसंबर को वही रिजर्व डे है, छुट्टी है। 21 दिसंबर को बात करूं तो फिर से आपकी अग्निवीर जीडी, एसएच जीडी की जो भर्ती होगी, जिसमें आपके राज्य दिए हुए हैं जम्मू कश्मीर, लद्दाख, मध्य प्रदेश, उड़ीसा, और यहाँ पर बता दूं तो महाराष्ट्र, और यहाँ पर दादर नागर हवेली, ठीक है, और दामन एंड दीव, जो राज्य इस स्टेट से बिलोंग करते हैं, जो बच्चे सॉरी, वो इस भर्ती के लिए 21 दिसंबर को आएंगे, ठीक है। 22 दिसंबर को यहाँ पर आप देख सकते हैं रिजर्व डे रखा गया है। फिर यहाँ पर 23 दिसंबर को, ठीक है, उत्तर प्रदेश वाले बच्चों की भर्ती होगी। यूपी वाले जितने भी बच्चे हैं वो यहाँ पर आपको बता दूं 23 दिसंबर को आए, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर जो आपका 24 और 25 दिसंबर को, ठीक है, 24 और 25 दिसंबर को रिजर्व डे रखा गया है, क्लोज है, ठीक है। और फिर यहाँ पर 26 दिसंबर को आप देख सकते हैं बिहार, छत्तीसगढ़ और झारखंड और उड़ीसा वाले बच्चों की जो भर्ती है ना वो कब होगी, 26 दिसंबर को होगी, ठीक है। फिर यहाँ पर 27 दिसंबर को फाइनली आपका रिजर्व डे छुट्टी है। फिर आपके धीरे धीरे जो डॉक्यूमेंट है ना, जिस दिन आपकी भर्ती होगी उस दिन से अगले दिन आपके डॉक्यूमेंट और मेडिकल शुरू हो जाएंगे। भाई ये प्रोसेस था, ये नोटिफिकेशन आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगा। अब मैं आपको ये बता दूं इसकी एज कट ऑफ, एज लिमिट, उम्र सीमा जिसे हम बोलते हैं, देखो साढ़े सत्रह से इक्कीस साल है जीडी में, ट्रेडमैन में, क्लर्क में। एज कट ऑफ क्या है, एक अक्टूबर 2003 से एक अप्रैल 2007 तक। जो भी आपको नीचे शो हो रही है ना, एक अक्टूबर 2003 से एक अप्रैल 2007 तक, जिसकी भी एज कट ऑफ है, ये पुरानी वाली है, इसी में ही यानी कि इसके बीच में ही है, तो आप भर्ती में जा सकते हैं। और एक चीज़ ये है रिलेशन वाली जो भर्तियों में, अगर आपकी उम्र 21 साल से एक डेढ़ महीने कम है, 10 दिन भी कम है ना, तो आपको मौका मिल जाएगा भर्ती देखने के लिए। ये आपको हर कोई नहीं बताएगा क्योंकि मुझे पता है, मैं इसलिए आपको बता रहा हूँ, ठीक है। तो ये भर्ती निकली है, इस वीडियो को शेयर कर देना। और जिसमें यहाँ पर स्पोर्ट्समैन की और म्यूजिशियन की भर्ती भी निकली है। म्यूजिशियन की भर्ती के लिए आपको जो मैंने बोला था कि खुली भर्ती है, 4 दिसंबर को ना आपके ट्रायल होंगे, एप्टीट्यूड टेस्ट होगा, वहाँ पर आपसे जो भी इंस्ट्रूमेंट आप पे बजाना आता है बजवा के देखेंगे। जो बच्चा बजाते समय पास हो जाएगा तो फिर उनका जो फिजिकल है ना वो कब होगा, वो होगा भाई आपका जो रनिंग है वो 11 दिसंबर को होगी। उसके बाद आपके डॉक्यूमेंट, मेडिकल और फाइनली 9 मार्च 2025 में आपका एग्जाम होगा। इस वीडियो को शेयर कर देना, काफ़ी बच्चे बेसब्री से इंतजार में बैठे थे कि Arty centre hyderabad की रिलेशन भर्ती कब निकलेगी, कब निकलेगी, तो फाइनली भर्ती आ गई है। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। जय हिंद।